जय हिंद दोस्तों, मेरा पिछला वीडियो था शिक्षण विधि पर, जो कि भाग एक था, और यह शिक्षण विधि पर भाग दो है। इसमें आपको, यानी यह वीडियो में आपको प्रोजेक्ट विधि, प्रत्यक्ष विधि, विश्लेषण विधि और संश्लेषण विधि के बारे में आपको जानकारी मिलेगी। तो चलिए देखते हैं। पहला है प्रोजेक्ट या परियोजना विधि, जिसे इंग्लिश में प्रोजेक्ट मेथड कहा जाता है। एक सवाल यहाँ से आते हैं कि इसके प्रतिपादक कौन थे, यानी प्रोजेक्ट विधि के प्रतिपादक या यूँ कहें कि जनक कौन थे। तो इस विधि के जनक थे किलपैट्रिक। इसके बारे में थोड़ा जान लेते हैं। इस विधि में बालक द्वारा किसी प्रोजेक्ट को हल किया जाता है। यहाँ देखिए बच्चे, जब समर वेकेशन होता है, गर्मी छुट्टी होती है, तो बच्चों को पंद्रह दिन बीस दिन का कुछ प्रोजेक्ट दिया जाता है ताकि वो घर जा कर के भूले नहीं, वो कुछ कुछ कार्यों में लगे रहें ताकि उसका पढ़ाई के प्रति रुझान बना रहे। आप देख रहे हैं ड्राइंग का है और भी कई तरह के प्रोजेक्ट दिए जाते हैं। तो पहला तो आप यहाँ देख लीजिए कि इस विधि में क्या होता है, जैसा नाम है वैसा काम होता है, यानी बच्चों को कुछ प्रोजेक्ट दिया जाता है और बच्चे उसे हल करते हैं। तो आप देखिएगा कि बच्चों को प्रोजेक्ट बनाने में बड़ा मज़ा आता है, और जब कोई भी चीज़ में मज़ा आए ना तो उसमें प्रत्यक्ष अनुभव होता है, खुद से कर रहा है, खुद से देख रहा है, जैसा भी कर रहा है वो, उसे तो अच्छा लग रहा है ना। तो इसमें आप क्या देख रहे हैं, पता करके सीखने पर बल दिया जाता है। यदि बच्चे को कहा गया कि आप ड्राइंग बना के लाना, दस ठो फल दे दिया और कहा कि ड्राइंग बना करके ले आना, दस फल का, तो वो सीखे पता करेगा कि कैसा दिखता है और वो उसका बनाएगा। चौथा पॉइंट आप देखिए, इस विधि में प्राप्त होने वाला ज्ञान अस्थाई और स्पष्ट होता है। जब बच्चे खुद से करते हैं तो वो ज़्यादा सीखते हैं, और जो खुद से किया जाता है वो अस्थाई होता है एवं स्पष्ट होता है, उन्हें पता है कि किस तरह किया है उन्होंने। पांचवा है, इस विधि से बालकों में तार्किक चिंतन तथा अन्वेषण शक्ति का विकास। तार्किक चिंतन, यदि ग्रुप में किसी बच्चों को दिया गया प्रोजेक्ट तो सभी बच्चे अलग-अलग तर्क देंगे। कोई कहेगा एप्पल का चित्र बनाना, कोई बनाना का, तो अब कई तरह के तर्क देंगे और कैसे बनाना ये भी। अब अन्वेषण शक्ति यानी खोज करने की शक्ति का विकास होता है।
किसी बच्चे ने देखा कि मैं छोटे वाले केला का चित्र बना लूँ, तब तक दूसरे ने एक केले का लेकर के आया, देखिए ये हरा वाला बनाएंगे। वो खोज करने लगते हैं, जो वाला अच्छा लगता है उसे ही बनाते हैं। इसमें आत्मनिर्भर हो जाते हैं बच्चे और उनके अंदर सामाजिक गुणों का पूर्ण विकास होता है। अब ये कैसे, अब बच्चे में सामाजिक गुण कैसे होगा? अब देखिए यहाँ ग्रुप में दिया गया है, दो फोटो मैंने दिया है। बच्चे समाज में, यदि हम हैं बच्चे या जब हम बच्चे थे तो हम समाज में थे, तो समाज में मिलजुल करके रहना पड़ता है ना। तो यहाँ भी जब प्रोजेक्ट दिया जाता है तो बच्चे मिलजुल करके काम कर रहे हैं, तो उनके अंदर सामाजिक गुण भी आ रहे हैं। इस विधि में हाथ से कार्य करने पर बल दिया जाता है। कोई भी ड्राइंग हो, होमवर्क हो, कुछ भी हो, सबको हाथ से किया जाता है। इसमें शिक्षक जो होता है सिर्फ और सिर्फ मार्गदर्शक होता है, वो खुद से कुछ कर, वो सिर्फ बता देते हैं और बच्चे उसे करते हैं। शारीरिक व मानसिक परिश्रम करवाया जाता है। बच्चों को मानसिक परिश्रम अच्छा नहीं लगता है, लेकिन शारीरिक परिश्रम बहुत अच्छा लगता है। वे खेल की तरह उसे लेते हैं। तो जब शारीरिक परिश्रम हो रहा है तो साथ में मानसिक भी हो रहा है और कुछ ना कुछ वो ज़रूर सीख रहे हैं। यह विधि अधिक खर्चीली होती है तथा अधिक समय लगने वाली होती है। जब हम किसी बच्चे को कुछ प्रोजेक्ट देते हैं तो साथ में उसे, अब कोई भी प्रोजेक्ट होता है तो उसमें सामग्री खरीदनी पड़ती है, कलर खरीदने पड़ते हैं। अब जो गरीब परिवार के बच्चे हैं, जो जिसके पास बहुत पैसे हैं वो तो आराम से कर लेंगे, लेकिन जिसके पास नहीं है तो उनके लिए यह विधि तो अच्छी नहीं लगेगी ना। बार बार बच्चे ड्राइंग कॉपी मांगेंगे, स्केच पेन मांगेंगे, कलर मांगेंगे, तो इसमें खर्च, यह विधि खर्चीली होगी। और कोई भी प्रोजेक्ट ऐसा नहीं होता कि चुटकी बजाते हो जाता, उसमें समय लगता है। अब देखते हैं प्रत्यक्ष विधि। इसे अन्य नामों से जाना जाता है और इसके अन्य नामों को कई बार पूछा गया है। प्रत्यक्ष विधि को निर्बाध विधि, सुगम विधि या प्राकृतिक विधि हो कहा जाता है। क्योंकि यह प्रत्यक्ष है ना, डायरेक्ट है, तुरंत कर रहा है, तो ये प्राकृतिक हो गया। यानी बच्चे जो करके सीखते हैं, जो स्वयं करते हैं ऑटोमेटिक तरीके से, तो ये सामान्य तरीका हो गया, तो इसे ही प्राकृतिक कहा जाता है कि जो नॉर्मली हो रहा है और खुद से कर रहे हैं। जैसे किसी अंग्रेज को लाके भारत में छोड़ दीजिए, उस अंग्रेज को जरा सा भी ग्रामर पता नहीं रहेगा यहाँ का, लेकिन वो हिंदी बोलना सीख जाएगा। चलिए इस पर ज़्यादा चर्चा बाद में करते हैं, पहले थोड़ा देख लेते हैं। इस विधि के प्रतिपादक प्रोफेसर वीपी वकील थे। इस विधि के प्रतिपादक प्रोफेसर वीपी वकील। सर्वप्रथम इस इसका जो इस विधि है ना, प्रत्यक्ष विधि, इसका जो प्रयोग किया था 1901 ईस्वी में अंग्रेजी भाषा के लिए गुइन ने किया था। ये नाम है गुइन। यह भाषा शिक्षण की सर्वोत्तम विधि है। यहाँ से सवाल आए हैं कि भाषा शिक्षण की सर्वोत्तम विधि क्या है। इस विधि में बालकों को बिना व्याकरण सिखाए भाषा का ज्ञान कराया जाता है। यानी इस विधि में व्याकरण नहीं सिखाया जाता है, लेकिन फिर भी उसे भाषा सिखा दिया जाता है। यदि आपको मैं कहूँ कि आप छः महीना के लिए बंगाल चले जाएं तो आप भले ही वो लिखना ना जाने, उसका व्याकरण ना जाने, लेकिन डायरेक्ट बोलचाल में प्रयोग करते करते अच्छी खासी बंगला बोल लेंगे। बिना मातृभाषा की मध्यस्थता के अन्य भाषा सिखाई जाती। अगर आप इंग्लैंड में हैं, एक भारतीय नॉर्मल जो पढ़े लिखे नहीं है, आपकी मातृभाषा वहाँ कोई काम नहीं आएगी। आपको कोई प्रकार का मध्यस्थता वाला स्थिति नहीं मिलेगा, न कोई आपको बताने वाला होगा कि क्या आप कैसे बोलना है, क्या आपकी भाषा में कोई नहीं समझ रहा है। लेकिन आप क्या करेंगे, वहाँ इंटरेक्ट करेंगे पर्यावरण से। आपको भूख लगेगा तो आप इशारे से मांगेंगे, इशारे से पूछेंगे, लेकिन कितना दिन इशारा चलेगा। जैसे ही वो कोई जवाब देगा, जैसे कहेगा पाँच डॉलर, तो आप एक चीज़ सीख जाएंगे, ये वाला सामान का पाँच डॉलर बोला जाता है, तो आपको पता होगा। फिर आप और कुछ से चर्चा करेंगे तो आप इशारा से पूछेंगे ये वाला क्या है, तो वो कहेगा ब्रेड, तो आप ब्रेड सीख जाएंगे। तो यहाँ देखिए कोई आपकी मातृभाषा की मध्यस्थता नहीं हो रही है। इसमें बच्चे जो होते हैं बातचीत के माध्यम से सीखते हैं। यहाँ पर देखिए एक बच्चा बच्ची से पूछ रहा है कैसी हो, उधर से जवाब दे रहा है मैं अच्छी हूँ। क्या इन्होंने ग्रामर सीखा? नहीं सीखा ना, बातचीत कर रहे हैं और भाषा सीख गया। तो ये भाषा शिक्षण की सर्वोत्तम विधि हुआ ना। और ये जो हो रहा है ये प्राकृतिक तरीके से हो रहा है, इसलिए इसे प्राकृतिक विधि भी कहा जाता है।
इसमें श्रव्य दृश्य सामग्री का प्रयोग किया जाता है। श्रव्य दृश्य सामग्री क्या? ये एक लर्निंग एड्स हैं, जैसे टीवी हो गया, रेडियो हो गया, मोबाइल हो गया। आपने छोटे बच्चों को देखा होगा, वो हमेशा मोबाइल देखते रहते हैं, तो देखते देखते साथ में कुछ दोहराते भी हैं, जैसा बोलने का प्रयास किया जाता है वो भी बोलते हैं, जबकि उसको कोई भी ग्रामर का पता नहीं होता है। तो यही है श्रव्य। श्रव्य में सुनने वाला, दृश्य में देखने वाला। तो श्रव्य दृश्य जैसे वैसे उपकरण जिसमें बोला भी जाता है और दिखाई भी देता है, जैसे मोबाइल हो गया, ये श्रव्य दृश्य हो गया। इसका उपयोग किया जाता है कि बच्चों को दिखाया जाता है वीडियो, और वीडियो के देखने के क्रम में वे सीख जाते हैं। यह प्राथमिक कक्षा के लिए अति उपयोगी, छोटे बच्चे को बड़ा मज़ा आता है। आप उसे किताब ना पढ़ा करके उसे वीडियो दिखाइए, कुछ कुछ काम करवाइए, खिलवाइए, देखिए कितना मज़ा आता है। तो ये थी प्रत्यक्ष विधि। अब है विश्लेषण तथा संश्लेषण विधि। विश्लेषण विधि को एनालिसिस मेथड और संश्लेषण विधि को सिंथेटिस सिंथेसिस मेथड कहा जाता है। इन दोनों विधियों के प्रतिपादक या यूँ कहें जनक हेनरी एडवर्ड आर्मस्ट्रॉन्ग थे। यह विधि यानी पहली वाली कौन सी विधि? विश्लेषण विधि। इसमें किसी भी समस्या को छोटे छोटे टुकड़ों में बांट दिया जाता है और उसका अध्ययन अध्ययन किया जाता है, फिर उसकी समीक्षा करते हैं। यह एक अनुसंधान की विधि है, यानी खोजबीन की विधि है। मैं इसे चित्र द्वारा समझाऊंगा, पहले थोड़ा पूरा कर लूँ बात को। यह विधि जटिल से सरल, अज्ञात से ज्ञात, निष्कर्ष से अनुमान की ओर बढ़ती है। विश्लेषण तथा संश्लेषण विधि एक दूसरे के पूरक हैं, जैसा आगमन तथा निगमन विधि में होता है। अब आप आइए तस्वीर पर, यहाँ पर देखिए, ये मैंने समझाने के उद्देश्य से लिया है। एक क्राइम हुआ है, किसी का मर्डर हो गया है या एक्सीडेंट हो गया, जो भी हुआ होगा। ऐसे में शोधकर्ता वहाँ आए हैं, वो छानबीन कर रहे हैं। साथ में कुछ पुलिस वाले आए हैं, नो क्रॉसिंग का बोर्ड लगाए हैं, वो भी तस्वीर ले रहे हैं, सबूत इकट्ठा कर रहे हैं। देखिए, तो आपने क्या देखा? पीछे आइए, एक अनुसंधान हो रहा है कि नहीं? कार्यों को छोटे छोटे टुकड़ों में बांटा गया है, यानी एक आदमी सारा काम नहीं कर रहा है, वो क्या कर रहा है, कोई सबूत इकट्ठा कर रहा है, कोई चोर को खोजने में लगा हुआ है, कोई फोटो ले रहा है, तो टुकड़े टुकड़े करके उसकी अध्ययन कर रहा है और समीक्षा कर रहा है। ऐसे में क्या होगा, यह एक जटिल प्रक्रिया है कि नहीं, किसने मारा, अज्ञात भी बात है, पता नहीं है। अब जब इसका छानबीन कर लिया जाएगा तो बात सरल हो जाएगी कि यह घटना घटी तो कैसे घटी, अज्ञात से ज्ञात हो गया और एक निष्कर्ष पे निकल गया कि ऐसा ऐसा हुआ था। तो आप देखें कि पहले विश्लेषण हुआ, फिर बाद में क्या हो गया, संश्लेषण हो गया। अब वो चार्जशीट दायर करेगा, उसमें सारी बातें लिखी होंगी। तो जब छोटे छोटे टुकड़ों में बांटा गया तो ये विश्लेषण हो गया, लेकिन फिर सभी छोटे टुकड़ों को एक रिपोर्ट तैयार किया गया, यानी सारे छोटे टुकड़ों को, सारी बातों को, सारे सबूतों को मिलाया गया तो यह संश्लेषण हो गया। इसलिए प्रोफेसर यंग ने एक परिभाषा दी थी, संश्लेषण विधि में जहां सूखी घास में से तिनका बाहर निकाला जाता है। देख लीजिए, सूखी घास में से तिनका। अब यानी ये तो बात वही हो गई कि राई के ढेर में सुई खोजना, तो वही तो होता है ना, कोई क्राइम का जब संश्लेषण होता है, अनुसंधान होता है, तो कई तरह से उसको खोजना पड़ता है, बड़ा मुश्किल होता है। लेकिन जैसे ही वो पता चल जाता है, वो जो तिनका है स्वयं घास से बाहर निकल जाता है। यानी वो जो चोर है ना, कितना भी होशियार हो, जब सारा बात पता चल जाता है उसको सामने लाया जाता है, या उसको वार्निंग दी जाती है, या पकड़ के ज़बरदस्ती लाया जाता है। तो ये जो परिभाषा है इसे आप दिमाग में नोट कर लें, कॉपी में नहीं, क्योंकि ये जो परिभाषा कितनी बार पूछा गया है। संश्लेषण विधि में जहाँ सूखी घास में से तिनका बाहर निकाला जाता है, और वही विश्लेषण विधि में तिनका स्वयं घास से बाहर निकलना चाहता है। और ये कहा था प्रोफेसर यंग ने। ये देखिए तस्वीर को आप दिमाग में बैठा लें। और ये जो तीन विधियाँ बताई, उम्मीद करता हूँ आपको सारा कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा। और अगर अच्छा लगा हो वीडियो को आप अंत तक पहले देख लें और इसके बाद एक लाइक ज़रूर करें और दोस्तों में शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।